धुंधुकारी प्रेत योनि में पड़ा। अनेक साधन किए फिर भी धुंधुकारी को सदगति नहीं मिली, उसका मोक्ष नहीं हुआ। आखिर में उसके मोक्ष की प्राप्ति का साधन बतलाया गया श्रीमद् भागवत जी का श्रवण। और प्रेत के रूप में हुए धुंधुकारी ने वायु रूप में बांस में बैठ करके श्रीमद् भागवत जी का श्रवण सात दिनों तक किया और उत्तम लोक में से विमान उसको लेने के लिए आ गया, उसकी सदगति हो गई। इसी तरह से जो जीव प्रभु से विमुख है, सब जीव कैसे हैं? प्रेत जैसे हैं। भगवतियों ने गाए, भजन बिन जीवत जैसे प्रेत, मुख मलिन यहां वहां भटके, भवन नील को खेत। भजन बिन जीवत जैसे प्रेत। जो ठाकुर जी की सेवा स्मरण से विमुख है जीव क्या करता है? मन मलिन प्रति यहां वहां भटके, उदर भरन के हेत, चारों ओर केवल अपना पेट भरने के लिए जीव दौड़ता है और क्या करेगा? सेवा नहीं गोकुल चंद की भवन नील को कि जिस घर में प्रभु की सेवा नहीं है उसका घर कैसा है? जैसे कोई नील गाय होती है, नील गाय का झुंड यदि कोई खेत में घुस जाए तो सारे खेत को खत्म कर जाता है, सारी फसल को खा जाता है, वह खेत बिल्कुल उज्जड़ बन जाता है। ऐसे जिस घर में ठाकुर जी की सेवा नहीं है वह घर उज्जड़ खेत के समान है।